Hello friend, welcome to my channel. New pattern में neck design बनाने के लिए सबसे पहले हमने बकरम लिया है। बकरम की लंबाई हमने तेरह इंच ली है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े आठ इंच ली है। बीच में से बकरम को फोल्ड करके यहाँ पर तीन इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे, फिर साढ़े छः इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हमें लाइन अप कर देना है। ये देखिए, हमने दोनों साइड से लाइन अप कर लिया है। अब हम यहाँ से नोखीला सा गोल शेप देते हुए ऐसे लाइन अप करेंगे। फिर यहाँ से हम एक एक इंच की चौड़ाई नापकर ऐसे टिक लगाएँगे। यहाँ पर टिक को स्टॉप करेंगे और ये देखिए ऐसे लाइन अप करेंगे। हमें यहाँ नीचे की साइड में एक इंच आठ पॉइंट का गैप रखना है। फिर पत्ते की शेप में हम कागज़ के ऊपर ऐसे कटिंग कर लेंगे। इसकी लंबाई दो इंच आठ पॉइंट है, चौड़ाई एक इंच आठ पॉइंट है। कागज़ को ऐसे फोल्ड करके हम यहाँ पर लगाएँगे और जिस शेप में हमने कागज़ की कटिंग की है बिल्कुल उसी शेप में ऐसे दो डिजाइन को लाइन अप कर लेंगे। फिर ये देखिए, यहाँ नीचे की साइड में हमें घड़े के शेप में ऐसे लाइन अप करना है। बिल्कुल इसी तरीके से आप भी लाइन अप कीजिएगा। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। पहले हमें ये वाली लाइन की कटिंग कर लेना है। अब ये देखिए, जिस शेप में हमने डिज़ाइन को लाइन अप किया है बिल्कुल उसी शेप में हमें डिज़ाइन की यहाँ से कटिंग कर लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें। डिज़ाइन को हम इस्त्री की सहायता से कपड़े पे ऐसे चिपका देंगे। कोने की साइड से हल्का हल्का कपड़े को कट करेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में किनारे की साइड से कपड़े को फोल्ड करके हमें सिलाई चला लेनी है। आगे की साइड से हमारे डिज़ाइन में परफेक्ट फिनिशिंग आई है। अब हम उरेबी कटा हुआ एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। इस कपड़े की चौड़ाई हमने एक इंच ली है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। नीचे वाले डिज़ाइन में हम कपड़े को फोल्ड करके ऐसे लगाएंगे। ये देखिए, आप इस तरीके से अपने डिज़ाइन में मार्केट जैसा पाइपिंग इजीली तैयार कर सकती हैं। अब हम यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद हम इस डिज़ाइन को सूट के कपड़े में ज्वाइंट करेंगे। तो ये रहा हमारा सूट का कपड़ा। सूट के कपड़े में गले की डिज़ाइन को यहाँ पर ऐसे लगाएंगे और सबसे पहले हमें डिज़ाइन के बीच में एक बराबर में सीधी सिलाई चलानी है।
यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है, बिल्कुल उसी शेप में डिज़ाइन के ऊपर हम यहाँ से सिलाई चला लेंगे। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो ये देखिए फ्रेंड, डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम धागे को कट करेंगे। सिलाई के हल्के से बगल में हमें एक्स्ट्रा कपड़े को ऐसे कट कर लेना है। आप लोगों का फ्रेंड मुझे कई दिनों से कमेंट आ रहा था कि मैं प्रिंटेड कपड़े पे डिज़ाइन बनाऊं, तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने आज प्रिंटेड कपड़े पे डिज़ाइन बनाया है। लेकिन आप चाहती हैं कि मैं हमेशा प्रिंटेड कपड़े पे डिज़ाइन बनाऊं, तो फ्रेंड उसके लिए आप लोगों को मुझे सपोर्ट करना होगा। मुझे सपोर्ट करने के लिए फ्रेंड मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे वीडियो को शेयर कीजिए। डिज़ाइन पसंद आए तो प्लीज़ हमें कमेंट में भी ज़रूर बताइएगा। डिज़ाइन को सीधा करने के बाद हम इसे अच्छे से इस्त्री कर लेंगे। अब हमें चकोर शेप में कटा हुआ कपड़ा लेना है। इस कपड़े को हम रोलिंग करेंगे यहाँ कोने के साइड से। ये देखिए, ऐसे रोलिंग करके फोल्ड करना है। अब किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को रोलिंग करके फोल्ड करके हमें एक लंबी सी ऐसी डिज़ाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने इस डिज़ाइन की एक लंबी सी लाइन बनाकर तैयार कर ली है। अब हम धागे को कट करेंगे और इसके किनारे की साइड से एक्स्ट्रा कपड़े को भी एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन को गले के डिज़ाइन में ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए, डिज़ाइन को हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है। यहाँ पर ऐसे लगाकर ऊपर की साइड से सिलाई चला लेंगे। यहाँ से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट करेंगे। अब जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में हमें ऐसे सिलाई चला लेना है। ये बहुत ही इजी तरीका है इस डिज़ाइन को तैयार करने का। अब हम गले के दूसरे साइड में भी डिज़ाइन को लगा लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर ऐसे लगाकर सिलाई चला लेंगे। आप इस डिज़ाइन को पटियाला सूट, चूड़ीदार सूट दोनों में तैयार कर सकती हैं। इन दोनों सूटों में ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगेगा। तो ये देखिए फ्रेंड, इसी के साथ हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक। हमें इस डिज़ाइन में एक और डिज़ाइन को ऐड करना है। उसके लिए हम एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई हमने चौदह इंच ली है और इसकी चौड़ाई दो इंच है। दोनों साइड से कपड़े को फोल्ड करके एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे।
सिलाई चलाते हुए ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। चौड़ी पट्टी को फोल्ड करके हम चार भागों में इसे कट कर लेंगे। अब हमें एक छोटा सा दूसरा कपड़ा लेना है। इसे दोनों साइड से फोल्ड करके सीधी सिलाई चला लेंगे। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। चौड़ी पट्टी को हमें दो भागों में ऐसे कट कर लेना है। अब इन दोनों चौड़ी पट्टी को गले की डिज़ाइन में ये देखिए ऐसे लगाएँगे। गले की डिज़ाइन को आपको उल्टा करना है। ये देखिए एक डिज़ाइन में हम तीन चौड़ी पट्टी को लगाएँगे। तो ये देखिए ऐसे लगाना है आपको। सुई धागा की मदद से हमें चौड़ी पट्टी को अच्छे से डिज़ाइन में ज्वाइंट कर देना है। तो ये देखिए हमने डिज़ाइन में अच्छे से ज्वाइंट कर लिया है। अब एक लंबा सा बकरम हम कपड़े पे ऐसे चिपका लेंगे और कपड़े को यहाँ से फोल्ड करके सिलाई चला लेंगे। हमें क्या करना है फ्रेंड, अगर आप सिलाई सीख रहे हैं तो आपको डिज़ाइन के ऊपर ऐसे गोंद लगा लेना है और इस कपड़े को यहाँ पर ऐसे लगाकर चिपका लेना है। डिज़ाइन के ऊपर सिलाई चलाते समय आपका कपड़ा ज़रा भी इधर उधर नहीं घसकेगा। अगर आप सिलाई सीख रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही इजी ट्रिक है डिज़ाइन को तैयार करने का। अब हम डिज़ाइन के ऊपर यहाँ से ये देखिए ऐसे सिलाई चला लेंगे। जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है बिल्कुल उसी शेप में सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम इस डिज़ाइन में मार्केट वाले बटन को लगाएंगे। तो मार्केट जैसा बटन घर पे बनाने के लिए हमने शर्ट का बटन लिया है। शर्ट के बटन को हम कपड़े में ऐसे फोल्ड करेंगे और धागे की मदद से कपड़े को अच्छे से लॉक कर देंगे। यहाँ से एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे और सुई धागा की मदद से डिज़ाइन में तीन बटन हम ऐसे लगा लेंगे, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। इसी के साथ फ्रेंड हमारा ये डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए डिज़ाइन के साथ। Thanks for watching.